Yes sir, very very welcome, आपका सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों आप सभी जानते हैं कि exam is very near and this is the time जब आप एबीसी एनालिसिस देख लें। यस, इस बार पूरा का पूरा फास्ट ट्रैक आपको फ्री दिया था, नहीं देखा है तो जा करके देख लेना। कहाँ पे, यूट्यूब के ऊपर अपन ने प्लेलिस्ट डाली हुई है, प्लेलिस्ट के अंदर में आप चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको पूरा फास्ट ट्रैक फ्री दिया हुआ है सर। मैराथन जो मई वाला है वही आप लोग के लिए भी एप्लीकेबल है, तो उसमें कहीं कोई चेंज नहीं है, तो आप बिल्कुल वो एप्लीकेबल कर सकते हो। अमेंडमेंट सारे के सारे अपन ने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, फास्ट ट्रैक में भी पूरे के पूरे इंक्लूडेड है, तो कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है। तो जितना जो कुछ था वो आपको सब कुछ ऑलरेडी करवा के रखा हुआ है। यस, अच्छा जी, अब मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बहुत सारे बच्चों के मैसेज आए हुए हैं, क्लियर कर रहा हूँ। पहला कि सर क्या वो 115 बीएससी वाले नए स्लैब रेट जो 3 लाख वाले हैं वो आपको एप्लीकेबल है? नहीं साहब, आपको वो पुराने वाले ही एप्लीकेबल है। आप लोग के लिए फाइनेंस एक्ट 22 एप्लीकेबल है फॉर नवंबर और दिसंबर 23 अटेम्प्ट। तो आपके नवंबर या दिसंबर 23 अटेम्प्ट के लिए आपको वही एप्लीकेबल है, वही फॉलो करना है। वो जो 3 लाख वाला स्लैब आया है वो तुम्हारे लिए नहीं है, वो अगले अटेम्प्ट से, that is 24 के अटेम्प्ट से। दूसरी बात, आपका प्रीवियस ईयर रहेगा 22-23, असेसमेंट ईयर रहेगा 23-24। याद आ रहा है मालिक आपको? अच्छा जी, तीसरी बात <clears throat> तीसरी बात, आपके लिए अभी भी 115 बीएससी ऑप्शनल है, वो डिफॉल्ट स्कीम नहीं है, वो ऑप्शनल स्कीम है आप लोगों के लिए, तो ये आपको नहीं भूलना है। बाकी मैं आपको एबीसी एनालिसिस आज दे रहा हूँ। ये जो एबीसी एनालिसिस है ये कई पास्ट पेपर्स के एनालिसिस के ऊपर बेस्ड है, पढ़ना आपको सब कुछ है, बट हाँ ये आपकी हेल्प कर सकता है कि कौन कौन से टॉपिक में किन किन चीजों के ऊपर थोड़ा सा एक्स्ट्रा फोकस रखना है। तो हाँ, ऐसा नहीं है कि भैया ये कोई कट थ्रोट लिस्ट है कि मेरे पास पेपर ही आ गया है और ऐसा कुछ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको प्रिपेयर सब कुछ करना है, बट ये वो चीज़ है जिसके ऊपर से मोटे मोटे तौर पर आपको पेपर बन सकता है। यस, तो CA and CMA inter November December 23 वालों प्लीज एक बार फोकस करिएगा। यस, पॉइंट नंबर 1, सबसे पहले आपका टॉपिक आता है बेसिक। बेसिक के अंदर में आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा लगता है आपको इस बार धीरे धीरे वो लोग फोकस करना चालू करेंगे 115 बीएससी। तो पहली प्रायोरिटी है आपको जो टैक्स कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन आ जाए वो एक से ज्यादा क्वेश्चन में आपको 115 बीएससी देखने को मिल सकता है। तो 115 बीएससी को बहुत अच्छे से देख करके जाएंगे। दूसरा, नॉर्मल टैक्स कैलकुलेशन तो हर जगह रहेगा ही, तो नॉर्मल टैक्स कैलकुलेशन आप लोगों ने देख करके जाना। सरचार्ज एंड स्पेशल रेट आप लोगों ने देख करके जाना, ये आपके लिए काम का है। चैप्टर नंबर 1 से दो थियरी क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, वो है असेसी का definition and exception to the general rule assessment year previous year वाला, राइट। तो वो आपने देख करके जाना, थियरी के नाम पे दो और प्रैक्टिकल नाम पे टैक्स कैलकुलेशन देख करके जाना। फिर आता है दूसरा topic residential status. Residential status के अंदर में तुमको जो क्वेश्चन आ सकता है इस बार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आपको वो टोटल इनकम वाला क्वेश्चन आ सकता है। मतलब कैसा, R O R, R N O R, N R तीनों के लिए क्या निकालो, अपनी इनकम निकालो और बहुत सारी इनकम दिया जाएगा। क्योंकि बहुत टाइम हो गया इस तरीके का क्वेश्चन नहीं आया, तो ये एक बार इस क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। इसके अलावा अगर मैं सेक्शंस की बात करूं जिसके ऊपर इंडिपेंडेंट क्वेश्चन आ सकते हैं, वो है सेक्शन 661।
A, yes, section 6 residential status of individual, six one A deemed resident, इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। फिर सीधा सेक्शन 9 के ऊपर बन सकता है। अब सेक्शन 9 की इतनी बड़ी लिस्ट आपके काम की नहीं है, चार चीजें जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। पहला है बिजनेस कनेक्शन, दूसरा है इंटरेस्ट, तीसरा है रॉयल्टी, चौथा है, अ, आपका एफटीएस। इन चीजों के ऊपर आपको क्वेश्चन बन सकता है। तो रेसिडेंशियल स्टेटस में आपको इतना देख करके जाना है। वीडियो को अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करना बिल्कुल मत भूलना। यस, प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व करके जाने ही हैं। इसके अलावा रेसिडेंशियल स्टेटस में मैं एक और इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं, वो है शिप क्रू मेंबर। ये जो शिप क्रू मेंबर वाला अपना पॉइंट था ना, शिप क्रू मेंबर के नंबर ऑफ डेज कैसे कंप्यूट किए जाते हैं, तो उसके ऊपर आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वो एक बार देख करके जाना। फिर आता है एग्रीकल्चर इनकम, टॉपिक बहुत बड़ा है, आपके काम का है composite income. Tea coffee rubber वाला परसेंटेज देख करके जाना, और जो अदर इनकम निकलती है फेयर मार्केट वैल्यू के बेसिस पे वो देख करके जाना। कंपोजिट इनकम मेरे को लग रहा है आपको आ सकता है as a mixture of agriculture and PGBP की भैया पीजीबीपी इनकम निकालो, एग्रीकल्चर इनकम निकालो। इसके बाद आता है सैलरी टॉपिक। मैं इस बार सैलरी से एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहा हूं, मैंडेटरीली सैलरी से एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहा हूं, और ये क्वेश्चन होगा salary plus, uh, you know clubbing plus deduction का एक मिक्सचर होगा। ये, ये मुझे ऐसा लगता है कि ये मिक्सचर होना चाहिए। अब सैलरी में मोटे-मोटे तौर पे आपको क्या पूछा जा सकता है? वेल, सबसे पहले बेसिक एंड अलाउंसेस तो है ही। अलाउंसेस कौन से हो? Children education allowance, hostel allowance. याद रखना होगा, अगर 115 बीएससी पे क्वेश्चन आया तो वो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस और हॉस्टल अलाउंस का बेनिफिट मिलने वाला नहीं है, तो आपने बेसिक एंड अलाउंसेस देखना है। अगर मैं रिटायरमेंट बेनिफिट के नाम पे बात करूं तो दो चीजें हैं, लीव एनकैशमेंट एंड ग्रेचुटी, आपको दो चीजें पूछी जा सकती है ऐसा मेरे को लगता है। देन आपको परक्विजिट्स के मामले में car, ESOPs, servant, leave travel concession, leave travel allowance, उसके बाद में education facility, sale of asset, use of asset and provident fund and interest on provident fund से रिलेटेड पॉइंट आ सकता है। तो जो प्रोविडेंट फंड है उसमें भी आरपीएफ वाला पॉइंट, यस आरपीएफ की एग्जम्पशन वाला पॉइंट, फिर वो साढ़े सात के ऊपर की limit that is seven lakh fifty thousand के जो ऊपर वाला लिमिट है वो वाला क्लॉज आ सकता है, और इंटरेस्ट का जो कैलकुलेशन है PC into two into R वाला जो फॉर्मूला है अपना वो यहाँ पे आ सकता है। नेक्स्ट साइड के अंदर मैं आता हूं मैं एचपी। एचपी के अंदर में तुम्हारे को दो क्वेश्चन मेरे को ऐसा लगता है एक्सपेक्टेड है। पहला मोर देन टू एसओपी वाला कि भैया कौन सा हाउस आपने एसओपी करना चाहिए, कौन सा हाउस एलओपी करना चाहिए, ये कंसेप्ट आ सकता है। दूसरा जो बाय डिफॉल्ट में एचपी के अंदर में आता ही है वो है वैकेंसी वाला पॉइंट, कि अगर वैकेंसी रही तो GAV calculation and total income calculation वाला, वैकेंसी रहेगा तो आईओबीसी आना है, उसका एडजस्टमेंट आना ही आना है। साथ साथ में इस बार के लिए मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि को ओनर का कंसेप्ट वो लोग पूछ सकते हैं, क्योंकि बहुत दिन हो चुके हैं उन्होंने को ओनर से रिलेटेड कॉन्सेप्ट ही नहीं पूछा है, तो कई सारे अटेम्प्ट के अंदर में अब को ओनर आया नहीं है, तो इस बार उनके पास बहुत अच्छा चांस है कि वो को ओनर के साथ साथ कंसेप्ट पूछ लें। यस, और हो सकता है आपको इस तरीके का एक क्वेश्चन ड्राफ्ट करके दे दे कि एक को ओनर 115 बीएससी से इनकम निकालो, एक को ओनर ने दूसरा स्कीम ऑप्ट किया है तो उसका टैक्स निकालो। तो इनकम का कंप्यूटेशन नहीं बदलेगा, सिर्फ टैक्स दोनों का रेट बदलेगा, और वो भी ऑप्शन के हिसाब से।
फिर आते हैं पीजीबीपी के ऊपर। पीजीबीपी के ऊपर मैं क्वेश्चन एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ किसके ऊपर, प्रोफेशनल्स का पीजीबीपी निकालने के लिए। मतलब आपको जो क्वेश्चन आ सकता है प्रोफेशनल्स का, आपने देखा होगा मेरे क्वेश्चनर के अंदर में जो टोटल इनकम वाले प्रॉब्लम है उसमें करीब करीब तीन प्रॉब्लम हमने प्रोफेशनल्स का पीजीबीपी किस तरीके से निकलता है वो रखा हुआ है। तो प्रोफेशनल्स का पीजीबीपी आपने निकाला, मुझे लगता है इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। नॉर्मल पीजीबीपी के जगह पीएनएल के जगह वो आपको रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट देंगे, वो वाले क्वेश्चन आपने सॉल्व करके जाने का। यस, इसके अलावा स्पेसिफिक सेक्शन की बात करूं तो 32 डेप्रीसिएशन एडिशनल डेप्रीसिएशन वाला क्लॉज याद रखना होगा। 115 बीएससी में आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन मिलता नहीं, तो वो एक क्लॉज आपको याद रख के जाना है। तो सेक्शन 32 डेप्रीसिएशन, सेक्शन 35 scientific research, again 35 115 BAC वाले में नहीं मिलता तो वो याद रखना। 35 एडी, 35 एडी के रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन आ सकता है, अगेन याद रखना 115 बीएसी में नहीं मिलेगा। फिर presumptive income AD AE ADA वाला क्लॉज आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि अमेंडमेंट है तो आपको accounts and audit related question भी आ सकता है। देन ये तो कॉमन एडजस्टमेंट है, 40A, 40A2, 40A3 ये आपको पूछा जा सकता है। Then coming to capital gain, capital gain के अंदर में एक क्वेश्चन में आपको बिल्कुल मान के चलिए कि कैपिटल गेन कंप्यूटेशन का आएगा ही आएगा और उसके साथ मिक्स करेगा एग्जम्पशन। एग्जम्पशन में तीन याद रखना, 54, 54 EC, 54 F, ये तीन एग्जम्पशन याद रखना, कंप्यूटेशन के साथ मिक्स करके पूछेंगे। साथ साथ में इस क्वेश्चन में आपका 51 भी पूछा जा सकता है। 51 क्या है, वो फॉरफीचर ऑफ एडवांस वाला पॉइंट, तो कैपिटल गेन कंप्यूटेशन में आपका 50B आ जाएगा, ध्यान सॉरी 50C आ जाएगा, तो 50C के साथ साथ 51 को ऐड करके ये और इस तरीके का एक क्वेश्चन आपको रेज किया जा सकता है। सिमिलर टाइप के क्वेश्चन हमने रेगुलर बुक में भी लिए हैं, फास्ट ट्रैक में भी लिए हैं, क्वेश्चन में भी है, वहां से सॉल्व कर लेना। इसके अलावा स्पेसिफिक कैपिटल गेन के अंदर में आपको conversion of capital asset into stock in trade पे क्वेश्चन आ सकता है। यस, इसके बाद में कंपलसरी एक्विजिशन के ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है। 46 लिक्विडेशन, जी हाँ, अगर लिक्विडेशन होता है तो कंपनी के हाथ में क्या और शेयर होल्डर के हाथ में क्या, ये ट्रीटमेंट आपको पूछा ही नहीं गया है। मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं कि इस अटेम्प्ट में आपको ये पूछेंगे। Then 50 B slump sale, slump sale से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आ सकता है, इसके ऊपर हमने क्वेश्चन लिया है, मॉड्यूल में भी एक क्वेश्चन है वो करके चल जाना, सेम क्वेश्चन आता है, right. And at the end exemption from capital gain के मामले में 1037 ए पढ़ के जाना, 1037 ए और सेक्शन 47 में reverse mortgage scheme, reverse mortgage scheme पढ़ के जाना। ये दो हो गया, काम खत्म, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, राइट। इसके बाद आता है आईएफओएस। आईएफओएस में अमेंडमेंट है गिफ्ट के प्रोविजन में, तो गिफ्ट का प्रोविजन पढ़ के जाना। फैमिली पेंशन एक ऐसी चीज है जिसको बहुत दिनों से पूछा नहीं गया है और आपको टेस्ट किया जा सकता है नॉलेज के बेसिस पे, क्योंकि 115 बीएससी में वो फैमिली पेंशन का जो डिडक्शन है वो नहीं मिलता, तो फैमिली पेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और फिर ऑनलाइन गेम से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आपको दिया जा सकता है कि ऑनलाइन गेमिंग में जो विनिंग्स हो रही है उसको किस तरीके से ट्रीट किया जाएगा, तो आपको कैजुअल इनकम के तहत ट्रीट करके आपको उसके ऊपर क्या लिखना है, एडजस्टमेंट्स लिखने हैं। फिर आते हैं क्लबिंग प्रोविजंस के ऊपर। क्लबिंग प्रोविजंस के अंदर में मैं दो चीजें एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं कि हाँ यार ये क्लबिंग के अंदर में आ सकती है। वैसे मैं आपको बता दूं जैसे मैं आपको बता दूं ये सारे चैप्टर बहुत डिटेल में फास्ट ट्रैक के अंदर में कवर किए हुए हैं, आप वहां से जाकर के देख सकते हो। पूरा का पूरा फ्री है, तीस लेक्चर के अंदर में तो खत्म हो जाएगा, ईमानदारी से बैठोगे तीन दिन के अंदर में पूरा कंप्लीट हो जाएगा अगर डीटी कंप्लीट करना है तो, राइट। अब आते हैं क्लबिंग, या फिर आठ घंटे का जो मैराथन डाला है वो देख लो, काम खत्म हो जाएगा। मैराथन के बाद बात करते हैं अब क्लबिंग की। क्लबिंग में मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ दो चीजें आपको आ सकती है। पहला आ सकता है क्रॉस ट्रांसफर वाला पॉइंट, राइट, केशव जी मुरारजी जजमेंट, और दूसरा आ सकता है माइनर की इनकम कंप्यूटेशन का, राइट। यहाँ पे आपको 115 बीएससी के साथ एडजस्ट करके दिया जा सकता है, क्योंकि जब माइनर की इनकम होती है तो वो 115 बीएससी के हिसाब से क्या नहीं किया जा सकता, यू नो 115 बीएससी में 1032 का एग्जाम्पशन नहीं मिलता पंद्रह सौ रुपये वाला, तो उसका एक एडजस्टमेंट पूछा जा सकता है। 115 बीएससी ऑप्ट किया तो इनकम क्या और नॉट ऑप्ट किया तो इनकम क्या, तो इस तरीके का एक क्वेश्चन आपको आ सकता है। फिर आता है डिडक्शन। डिडक्शन की अगर मैं बात करूं, कुछ स्पेसिफिक डिडक्शन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, वो है ATC, ATD, ATG, ATE। तो सी मतलब वो जनरल कंट्रीब्यूशन वाला, डी मतलब मेडिकल वाला, जी मतलब डोनेशन वाला, ई मतलब वो इंटरेस्ट ऑन एजुकेशन लोन वाला, EEB online you know electrical vehicles वाला, टीटीए, टीटीबी इंटरेस्ट। तो ये आपको डिडक्शन जो है स्पेसिफिकली पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा एक डिडक्शन आपको आ सकता है एटीजेजेएए, तो एटीजेजेएए आपको देख करके जाना है, एंड आपको क्यूक्यूबी भी आ सकता है, तो क्यूक्यूबी भी आपको देख करके जाना है। तो इतने सेक्शन है जो आपको डिडक्शंस के अंदर में पढ़ के जाने हैं, मैंडेटरीली ये आ सकते हैं। फिर आता है टीडीएस। भाई साहब इस बार मुझे ऐसा लग रहा है कि टीडीएस के अंदर में आपको एक से ज्यादा क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हो सकता है। एक क्वेश्चन तो मैं मान के चल रहा हूँ कि टीसीएस के ऊपर आएगा और एक क्वेश्चन टीडीएस के ऊपर आएगा, या फिर दोनों मिक्स करके इस तरीके का एक क्वेश्चन बना देंगे, तीन मार्क तीन मार्क छह मार्क इस तरह से कवर कर सकते हैं, राइट। टीडीएस के अंदर में सी एच आई जे ये इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा एम एन क्यू इंपॉर्टेंट है, तो C H I J M N Q I A important है। फिर टू जीरो सिक्स सी जो आपका टी डी टी सी एस वाला प्रोविजन है वो, two zero six double A, two zero six A B ये आपको पूछा जा सकता है, जहाँ पे हम लोग यू नो सामने वाले ने रिटर्न फाइल नहीं किया तो हायर रेट पे टीडीएस कट करते हैं। टू जीरो सिक्स सी सी आपको पूछा जा सकता है। इसके अलावा generally one ninety four B and double B आपको पूछा जा सकता है। इसके अलावा अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं आरओआई। आरओआई से आपको जरूर क्वेश्चन आएगा, जरूर क्वेश्चन आएगा। पिछले बार भी बोला था आया था, इस बार भी बोल रहा हूं आएगा। आरओआई के ऊपर इस बार आप चार चीजें पढ़ के जाएंगे, थोड़ा फोकस ज्यादा रखेंगे। अपडेटेड रिटर्न का कंसेप्ट सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद में बिलेटेड रिवाइज रिटर्न के टाइम लिमिट्स आप लोग देख करके जाएंगे। पैन रिलेटेड प्रोविजन पढ़ के जाइए, ये बहुत ही ऑफ बीट क्वेश्चन है पर आने के पूरे चांसेस है। ऑफ बीट क्वेश्चन है पर आने के पूरे चांसेस है। पैन के प्रोविजंस पढ़ के जाइए। And then TRP, yes, who can not file the return through TRP वाला कंसेप्ट पढ़ के जाइए। इतना पार्ट आरओआई में पढ़ के जाइए, काम हो जाएगा। फिर आता है एडवांस टैक्स। एडवांस टैक्स का कंप्यूटेशन तो आपको नहीं पूछेंगे, पर दो चीज आपको पूछेंगे, कैपिटल गेन और कैजुअल इनकम के केस में एडवांस टैक्स का क्या होगा, और आपको 234 बी एंड सी का कंप्यूटेशन पूछा जा सकता है। तो ये दो चीजें आपको पढ़ के जानी है एडवांस टैक्स के अंदर में, बाकी ड्यू डेट्स ये वो सब बाय डिफॉल्ट में याद रह जाता है। ये दो चीजें स्पेसिफिक पढ़ के जाना। यस, एएमटी की अगर मैं बात करूं तो एएमटी पे इस बार मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि एक क्वेश्चन तो वो आपको एएमटी पे देंगे ही देंगे, और साथ में इस पे 115 बीएससी भी मिक्स करने के पूरे चांसेस है।
अब मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप 115 BAC ऑप्ट करते हैं तो आपको AMT एप्लीकेबल ही नहीं है, AMT का पूरा चैप्टर ही एप्लीकेबल नहीं है अगर आप 115 BAC ऑप्ट कर लेते हैं तो। तो इस तरीके का एक जबरदस्त क्वेश्चन आपके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए चेक कर सकते हैं। तो AMT का एक 35 AD वाला क्वेश्चन है, हमने क्लास में भी लिया है, फास्ट ट्रैक में भी लिया है, क्वेश्चनर में भी लिया है, वो एक करके चल जाना। एग्जामिशन चैप्टर के अंदर में सिर्फ एक चीज करके जाना, वो है ten double A. Ten double A के दो क्वेश्चन है अपने बुक के अंदर में, वो दोनों क्वेश्चन करके जाना। उसमें से स्पेसिफिकली रुद्रा वाला एक क्वेश्चन है, वो आपने करके जाना है, राइट। एग्जामिशन आप लोग को देख लेना है, आपका काम खत्म हो जाएगा। तो इतनी चीजें मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। सेट ऑफ तो बाय डिफॉल्ट में आपको पढ़ना है, सेट ऑफ के लिए कोई स्पेसिफिक सेक्शन नहीं है, तो सेट ऑफ आपको बाय डिफॉल्ट के अंदर में पढ़ना ही पढ़ना है। यस, तो भैया ये था आपका एबीसी एनालिसिस। यस, कुछ बातें मैं आपको बता दूं, डीटी और आईडीटी का पेपर अलग अलग सॉल्व करना पड़ता है, तो मैं पहले ही ये क्लैरिटी दे दूं, डीटी और आईडीटी का पेपर अलग अलग सॉल्व करना पड़ता है। आप डीटी में आईडीटी लिख के आएंगे मार्क्स नहीं मिलेगा, आईडीटी में डीटी लिख के आएंगे मार्क्स नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल दोनों का पेपर अलग अलग सॉल्व करना है। एंड एंड याद रखना सर, टोटल इनकम के क्वेश्चंस या अभी मैं प्रैक्टिस किस तरीके से करूं, ये हार्ड टाइम आ चुका है, अब तुम सिर्फ और सिर्फ कंटेंट के ऊपर नहीं, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस के ऊपर फोकस करो। जितने ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं अपने रेगुलर बुक से डबल डबल क्वेश्चन सॉल्व करो, वापस से वो क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर सॉल्व करो, आपको सारी चीजें समझ में आएगी बहुत अच्छी से, टेंशन मत लेना। येस और नो। मैराथन एक बार देख लोगे, सेम अपडेटेड है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सारा सब कुछ अमेंडमेंट कवर करके दिया है, तो तुमने अमेंडमेंट पे भी अलग से फोकस नहीं करना है, इधर आपको सब कुछ अपन ने कवर करके रखा हुआ है। जस्ट आपने एग्जाम के ऊपर फोकस करो बेटा, ये बहुत बड़ी परीक्षा की घड़ी है जहां पे कुछ दिनों बाद तू अपना करियर लिख रहा होगा, एग्जाम नहीं, तो उसको लिखना भी वैसा ही। यस, और बाकी सब कुछ सही होगा, अपने ऊपर विश्वास रख, तूने बहुत मेहनत करी है और ये मेहनत का फल तेरे को जरूर मिलेगा। टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से, bye bye and take care.